Scalp psoriasis हो रहा है या सोरासिस हो रहा है जो scalp पे फैल रहा है और आप ऐसे में कलर डाइज लगा रहे हैं, ब्लॉन्ड कलर करा रहे हैं, पिंक hair colour करा रहे हैं और डिफरेंट डिफरेंट आप स्टाइलिंग यूज़ कर रहे हैं या चेंज कर रहे हैं या तरह तरह के ट्रीटमेंट करा रहे हैं, जैसे स्मूदिंग, स्ट्रेटनिंग, बहुत तरह के ट्रीटमेंट होते हैं, तो मेरा इसके लिए आपको बिग नो है। नमस्कार, मैं dr megha chaturvedi स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल पे। वेल, आप समझने की कोशिश करिएगा कि जब scalp psoriasis होता है तो आपको बड़े-बड़े पैचेस बनने शुरू हो जाते हैं जिनके साथ हेयर फॉल शुरू हो जाता है, क्योंकि आपका जो अंदर का फॉलिकल है वो पूरी डेड स्किन के साथ बाहर आ रहा है। ऐसे में आप अगर स्ट्रेटनिंग, स्मूथनिंग, तरह तरह के अपने हेयर ट्रीटमेंट कराएंगे या फिर आप कलर लगवाएंगे, ब्लीच अमोनिया वाले कलर डाइज लगवाएंगे, तो आपका सोरासिस बढ़ सकता है, क्योंकि ऐसी चीज़ें यूज़ करने से जो हमारे scalp की स्किन है या scalp का एरिया है वो सेंसिटिव हो जाता है और रेडनेस, बर्निंग, इचिंग तीनों चीज़ें बढ़ा देगा, हेयर फॉल भी बढ़ा सकता है और यहाँ तक कि गंजापन भी आ सकता है। अब ऐसे में आपका ये क्वेश्चन हो रहा होगा कि क्या करें। वेल, आप कोशिश करें कि ओवर यूज़ ऑफ ड्रायर या कोई भी स्ट्रेटनिंग मशीन या कर्लिंग मशीन, स्टाइलिंग मशीन जो भी होती है उसको आप अवॉइड करें। नेचुरली अपने बाल को सूखने दें, बहुत ज़्यादा गर्म पानी से बालों को ना धोएं, शैम्पू हफ्ते में दो से तीन बार ही करें, डेली शैम्पू करने की ज़रूरत नहीं है। और आप बहुत ही ज़्यादा जो एक कॉटन क्लॉथ होता है, टावल होता है, उसको यूज़ करें, बहुत ही ज़्यादा रगड़े ना scalp को। और ऐसी कोई भी चीज़ जैसे ब्लीच अमोनिया वाले कलर्स हैं या डाइज हैं या कोई भी ट्रीटमेंट है जिनमें बहुत ज़्यादा केमिकल लग रहा है, उन, उनको आप अवॉइड करें। अवॉइड क्यों करना है? जैसे मैंने बताया आपका सोरासिस एग्रावेट हो सकता है या रिलैप्स हो सकता है या ठीक भी नहीं होगा और बाल्डनेस, गंजापन भी डेवलप हो सकता है और आपका सोरासिस सिवियरली बढ़ सकता है, सिवियर स्टेज पे आ सकता है। तो इन सारे कॉन्सिक्वेंसेस को रोकने के लिए आपको ये चीज़ें अवॉइड करनी है। आप चाहें तो सिया का सोरिया ऑयल से अपने जो scalp psoriasis में फ्लेकिंग हो रही है, ड्राइनेस हो रही है, उसमें मसाज करें। ऑल्टरनेटिवली उससे ड्राइनेस कम होगा और जो हेयर फॉल है वो रुकेगा। आप सिया का ही जो सोरिया शैम्पू है वो आप यूज़ करें, बहुत ही माइल्ड है। अगर आप अभी तक कीटोकोनेजोल और anti fungal steroidal shampoo use कर रहे हैं, जो यूज़ करते हैं तो ठीक है, बट छोड़ते ही बहुत ज़्यादा आपका फ्लेकिंग बढ़ जाता है, सोरासिस रिलैप्स हो जाता है, तो उन सारी प्रॉब्लम को ये ठीक करेगा, ऐसी प्रॉब्लम्स नहीं होने देगा। और आयुर्वेदा नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है तो कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है और आप एक ही वॉश से देखेंगे कि फ्लेकिंग कम होनी शुरू हो गई है। अब बात करते हैं कि जो अर्ली थर्टीज में, फोर्टीज में जो रेगुलर कलर कर रहे हैं और खुद को सफ़ेद बालों में शायद नहीं देख पा रहे हैं, वो क्या करें, क्योंकि उनको बहुत ज़रूरत लगती है कि हमें बाल कलर करने ही हैं। मेरे हिसाब से तो आप जैसे हैं वैसे ही एक्सेप्ट करें और कोई ज़रूरत नहीं है कलर करने की, क्योंकि ये भी एक स्टाइल होता है जिसको सॉल्ट एंड पेपर लुक बोलते हैं।
और अच्छा लगता है, और अगर आप एक्सेप्ट कर रहे हैं उसको तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, दूसरा तो कुछ भी नहीं बोल पाएगा या क्वेश्चन नहीं कर पाएगा। बट फिर भी आप चाहते हैं कि नहीं, हमें अपने सफ़ेद बाल कवर करने हैं और scalp psoriasis हो रहा है, तो ऐसे में आज मैं दो टिप्स बताऊंगी आपको जिससे आप घर पे बैठ के अपना नेचुरल जो कलर है वो बना सकते हैं। पहला, एक कैमोमिला टी। कैमोमिला टी को आप अच्छे से बहुत अच्छी क्वांटिटी में कम पानी में बॉईल करें। अच्छे से बॉईल कर लेंगे तो वो गाढ़ा सा पेस्ट बन जाएगा। उसमें से आप उसमें पानी जब फिल्टर आउट करेंगे उस पूरे कैमोमिला टी को बॉईल करके, तो वो जो एक्सट्रैक्ट निकलेगा वो आप बालों में अप्लाई करके छोड़ सकते हैं। इससे आपके जो सफ़ेद बाल हैं वो कवर हो जाएंगे, एक नेचुरल ब्लॉन्ड लुक आ जाएगा और ये आपके सोरासिस को एग्रावेट नहीं करेगा और इरिटेशन कॉज नहीं करेगा, सेंसिटिविटी को नहीं बढ़ाएगा, हेयर फॉल को भी नहीं बढ़ाएगा। तो आप इस तरह से अपने सफ़ेद बाल को कवर कर सकते हैं। दूसरा, ब्लैक वॉलनट्स को भिगो के रख सकते हैं और उसको बॉयल वाटर में छोड़ सकते हैं और उसका जब गाढ़ा पेस्ट बनेगा उसका एक्सट्रैक्ट निकाल के अपने बालों में अप्लाई कर दीजिए। एक घंटे के लिए छोड़ दीजिए उसको और फिर माइल्ड शैम्पू से, जैसे सिया का सोरिया शैम्पू से आप उसको वॉश कर लीजिए। ऑयलिंग करके भी वॉश करेंगे तो भी बहुत अच्छा इफेक्ट आएगा। तो इस तरह के कलर आप घर पे ही बना सकते हैं और ये जो कैमोमिला टी है या फिर आपके ब्लैक वॉलनट्स हैं, ये कोई भी इरिटेशन डेवलप नहीं करेंगे, सोरासिस को बढ़ने नहीं देंगे, हेयर फॉल को भी रोकेंगे और एक नरिशमेंट देंगे। जो आपका scalp को नरिशमेंट नहीं मिल रही है, ड्राइनेस है, डेड स्किन बन रही है बार बार, उसको कंट्रोल करेंगे और आपका जो मोटो है कि सफ़ेद बाल दिख रहे हैं हमें कवर करने हैं, आपको वो सॉल्व हो जाएगा और आपको कोई भी रिस्क नहीं लेना पड़ेगा कि इतना महंगा कलर भी करा रहे हैं और अपना बीमारी भी बढ़ा रहे हैं, तो वो कोई लॉजिक नहीं बनता। तो आप इन्हें अप्लाई करें, हमें कमेंट करके बताएं क्या सच में ये हेल्पफुल हैं आपके सफ़ेद बालों को कवर करने के लिए या फिर आपकी बीमारी को कंट्रोल कर रहे हैं, हेयर फॉल को रोक रहे हैं। और अगर नहीं हो रहा है तो भी आप हमें बताएं। और ट्रीटमेंट अगर आप लेना चाहते हैं जिससे आपका scalp psoriasis ही खत्म हो जाए, तो नीचे दिए गए नंबर पे आप हमसे बात करें, फोटोज भेजें, मिलने आए और इसका एक सही इलाज पाएं। Thank you and take care.